तो क्या साइंस से डर लगता है? क्या साइंस के कंसेप्ट समझ नहीं आते? क्या पेरेंट्स की एक्सपेक्टेशन से डरे हुए हो? या फिर अच्छे मार्क्स लेके आना चाहते हो पर सही गाइडेंस नहीं है? टेंशन छोड़ दो और रिलैक्स हो जाओ, मुझे अपना दोस्त ही समझो। तो आपकी सक्सेस के लिए तीन स्टेप सबसे इंपॉर्टेंट है, कंप्लीट डिटेल, फुल कंसंट्रेशन और थर्ड सबसे इंपॉर्टेंट है वो है हमारा channel. So why wait, let's get started.
स्वागत है सभी बच्चों का Mind Shaper के यूट्यूब चैनल पे। ये हमारी complete NCERT detail line by line की क्लासेस है। लाइफ प्रोसेस का चैप्टर पढ़ रहे थे हम, पार्ट थर्ड है ये। इसके अंदर मैं आपको ह्यूमन रेस्पि ये ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम के सारे टॉपिक्स बताऊंगा और पूरा अच्छे से इसको रीड करके फिर इसके बारे में समझाऊंगा कि ये कैसे आगे हम इसके बारे में पढ़ना है, कैसे कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं। जो दूसरी प्लेलिस्ट है बच्चों, उसके अंदर मैंने आपको ऑलरेडी एक फ्लो चार्ट के थ्रू समझा दिया था कि कैसे इसको आप लर्न कर सकते हो। बहुत बड़ा टॉपिक है ये, तो पूरे टॉपिक का एक फ्लो चार्ट बना के मैंने वहाँ आपको बता दिया था और उस फ्लो चार्ट को देख लेना दूसरी प्लेलिस्ट जो बायोलॉजी की है जाके उसमें। और अब हम अपनी NCERT के अंदर जो डिटेल दे रखी है उसके बारे में पढ़ते हैं। दोनों तरीक़ों से पढ़ेंगे तो पूरी बेस्ट तैयारी हो जाएगी आप लोगों की बोर्ड के लिए, ठीक है। तो अब बिना टाइम वेस्ट करे आगे अपने टॉपिक को देखते हैं। तो बच्चों आपका टॉपिक खुल गया है nutrition in human being. Human being के अंदर जो कैसे ह्यूमन बीइंग अपना न्यूट्रिशन लेता है ये हम पढ़ेंगे। इससे पहले के सारे टॉपिक आप लोगों को मैं बता चुका हूँ। जो बच्चे पहली बार देख रहे हैं इस वीडियो को तो आप लोग इससे पहले की वीडियोस देख लेना, आपका अच्छे से और बेनिफिट हो जाएगा और टॉपिक्स क्लियर हो जाएंगे। तो इसमें हम न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बीइंग के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। देखो क्या बता रहा है इसके अंदर, यही न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बीइंग के अंदर ही यहाँ पर यही आपका ह्यूमन एलिमेंट्री कैनाल सिस्टम मतलब ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में आपको मैं बताऊंगा। तो मैंने आपके लिए निकाल दिया यहाँ पे human nutrition in human being, इसको देखते हैं। देखो बता रहा है the alimentary canal is basically a long tube extending from the mouth to the anus. जो हमारी एलिमेंट्री कैनाल है, पूरा जो हमारे माउथ से लेके एनस तक जितने भी पार्ट जा रहा है सारे उस स्टार्टिंग से एंडिंग तक को हम एलिमेंट्री कैनाल बोलते हैं, ठीक है। तो ये माउथ से लेके एनस तक जितना भी पार्ट है एलिमेंट्री कैनाल कहलाता है। We can see that the tube has different parts, various region are specialist to perform different function. What happen to the food once it enters our body, तो क्या होता है जैसे ही फूड हमारी बॉडी के अंदर एंटर करता है, तो ये सब हम पढ़ेंगे। We shall discuss this process here. तो आगे देखते हैं हम।
बच्चों एक एक्टिविटी दे रखी है, ये इंपॉर्टेंट है, हर चीज़ ही इंपॉर्टेंट है जो NCERT में दे रखी है आपकी। तो इस एक्टिविटी को भी मैं बताऊंगा ताकि एक एक लाइन आपकी क्लियर हो जाए, क्योंकि मोस्टली बच्चे इन चीज़ों को स्किप कर देते हैं और एग्जाम में कई बार टेक्निकली पूछ ली जाती हैं तो दिक्कत हो जाती है, ठीक है। तो देखते देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, वो कह रहा है take one M L of starch solution one percent in test tube, in two test tube A and B. तो एक एम एल स्टार्च सोल्यूशन हमें ले लेना है, ठीक है, दो टेस्ट ट्यूब के अंदर ए और बी में हमें ले लेना है स्टार्च सोल्यूशन। फिर वो कह रहा है add one M L of saliva to a test tube A. एक टेस्ट ट्यूब के अंदर हमें वन एम एल सलाइवा डाल देना है, जो हमारा जो माउथ के अंदर जो सलाइवा होता है, थूक बनता है, उसको हमें एक एम एल को उसमें डाल देना है। And leave, uh, both the test tubes un-, undisturbed for twenty to thirty minutes. तो दोनों टेस्ट ट्यूब को, जो आपका सलाइवा सिर्फ एक ही टेस्ट ट्यूब में डालना है, वो टेस्ट ट्यूब ए में डालना है, बी में कुछ नहीं करना। फिर आपने क्या करना है, दोनों टेस्ट ट्यूब को अनडिस्टर्ब्ड रख देना है बीस से तीस मिनट के लिए। Now add a few drops of dilute iodine solution to the test tube. अब आयोडीन सोल्यूशन के कुछ ड्रॉप्स जो हैं आप उस सोल्यूशन के अंदर डालोगे। मैंने आपको पहले भी जब एक्टिविटी पढ़ाई थी प्लांट से रिलेटेड, तो आयोडीन सोल्यूशन का टेस्ट उसमें भी इस्तेमाल किया गया था। आयोडीन सोल्यूशन जो होता है बेसिकली स्टार्च टेस्ट के लिए इस काम आता है। जो भी किसी भी चीज़ के अंदर स्टार्च प्रेजेंट होता है उस स्टार्च की प्रेजेंस को चेक करने के लिए आयोडीन सोल्यूशन का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो अब वो आयोडीन सोल्यूशन के कुछ ड्रॉप्स डालने के लिए कह रहा है, डाल देंगे। फिर आपको वो आगे पूछ रहा है in which test tube do you observe a colour change, किस टेस्ट ट्यूब के अंदर आपने देखा कि कलर चेंज हो गया। और वो बत-, पूछ रहा है कि what does this indicate about the presence और absence of the starch in two test tube. क्या ये एक्टिविटी आपको क्या बता रही है कि किसमें एब्सेंस है, प्रेजेंस है स्टार्च की, इससे आप क्या बता सकते हो। और वो पूछ रहा है what does this tell us about the action of the saliva on the starch. तो इससे आपको क्या, ये क्या बताता है सलाइवा का जो एक्शन कैसे होता है स्टार्च के ऊपर। तो देखो अब आप इतनी सारी चीज़ें पढ़ोगे और आपसे पूछ ली जाएगी एक एक्टिविटी क्वेश्चन के तरीके से, और आपसे इन्हीं तीन क्वेश्चंस को पूछ लेगा और तीन नंबर में पूछ लेगा, नहीं, ठीक है ना। तो अब आप ये लोग समझ, आप लोग समझ लो कि एक एक चीज़ इंपॉर्टेंट है नए पैटर्न के अकॉर्डिंग, और जो बच्चे एक्सीलेंसी लाना चाहते हैं अपनी पढ़ाई के अंदर वो इसी तरीके से पढ़ते हैं, ठीक है। तो देखो अब मैं आपको पूरी ये एक्टिविटी एक्सप्लेन करके बताता हूँ, मैंने रीड कर दिया आप लग-, आपके लिए। देखो अब ये जैसे एक हमने टेस्ट ट्यूब ए ले ली, ठीक है, ये ए है। अब एक ऐसे टेस्ट ट्यूब हम बी ले लेते हैं, ठीक, ये हमारी बी टेस्ट ट्यूब हो गई। अब आप देखो ए टेस्ट ट्यूब के अंदर हमने यहाँ पे एक एम एल पे सबसे पहले स्टार्च सोल्यूशन कह रहा था ले लिया, यहाँ भी एक एम एल स्टार्च सोल्यूशन ले लिया। अब इसके बाद क्या करा हमने कि एक टेस्ट ट्यूब के अंदर हमने सलाइवा भी डाल दिया, इस वाली ए वाली ए टेस्ट ट्यूब के अंदर हमने वन एम एल सलाइवा हमने इसके अंदर ऐड कर दिया, बीस से तीस मिनट के लिए रख दिया, सलाइवा भी हमने ऐड कर दिया यहाँ पे, ठीक है। अब क्या करेंगे, फिर बीस से तीस मिनट बाद few drops of iodine solution उसके अंदर हम डालेंगे। आयोडीन सोल्यूशन की ड्रॉप्स हम जब यहाँ पे भी आयोडीन सोल्यूशन की कुछ ड्रॉप्स हम डाल देंगे, यहाँ भी इसके अंदर हम कुछ आयोडीन सोल्यूशन की ड्रॉप डाल देंगे, तो अब बेसिकली होगा क्या ये मैं आपको बताता हूँ। तो जो आपकी टेस्ट ट्यूब ए है, ये जो पहली टेस्ट ट्यूब है, इसके अंदर कोई भी कलर चेंज नहीं होगा, वो वैसे एज it is ही रहेगा आयोडीन सोल्यूशन डालने के बाद भी। और जो आपकी बी टेस्ट ट्यूब है, जो ये बी वाली टेस्ट ट्यूब थी जिसके अंदर आयोडीन सोल्यूशन था और हमने आई ये स्टार्च सोल्यूशन था और आयोडीन की कुछ ड्रॉप्स डाली थी, ये इसका जो कलर है ये चेंज हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, ब्लू ब्लैक कलर हो जाएगा आपका, ठीक है। तो ब्लू ब्लैक कलर क्यों हुआ, अब ये सब इसके पीछे का रीज़न बताता हूँ। देखो दोबारा से आपके लिए बना के अच्छे से एक्सप्लेन करके उस बात को अब हम डीपली समझेंगे क्या था वो। देखो ये आपकी दो टेस्ट ट्यूब थी, यहाँ हमने स्टार्च सोल्यूशन इसके अंदर दोनों के अंदर था, फिर इसके अंदर मैंने सलाइवा भी ऐड कर दिया था, यहाँ पे कुछ नहीं किया, 20 से 30 मिनट तक रख दिया। फिर आयोडीन की कुछ ड्रॉप्स इसमें हमने आयोडीन की ड्रॉप्स डाल दी, यहाँ भी डाल दी। होगा क्या, जो बी है इसका कलर चेंज हो जाएगा और यहाँ पे रहेगा नो चेंज, ठीक है। ए, ए टेस्ट ट्यूब के अंदर कोई भी चेंज नहीं होगा क्योंकि हमने इसमें सलाइवा डाला था। तो अब देखो, अब जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो कैसे पूछे जाते हैं, अब जैसे अब इनका आंसर हम देंगे क्या है। सबसे पहले पूछा उसने कि टेस्ट ट्यूब में कलर में क्या, जो टेस्ट ट्यूब्स के अंदर जो सोल्यूशन थे उनमें क्या चेंज आया कलर में, तो हमने बता दिया ए में कोई चेंज नहीं आएगा, बी में चेंज आएगा। अब इसका रीज़न क्या है ये बताता हूँ, रीज़न भी तो पूछ सकते हैं, इसका रीज़न क्या है। देखो बच्चों, जो आपका सलाइवा होता है, सलाइवा के अंदर एक एंजाइम होता है जिसका नाम होता है सलाइवरी अमाइलेज। इसके बारे में आगे मैं बताऊँगा। सलाइवरी अमाइलेज जो होता है ये स्टार्च के साथ एक्ट करता है, ठीक है, स्टार्च के साथ रिएक्ट कर लेता है और इसको शुगर फॉर्म में चेंज कर देता है, ठीक है, शुगर बना देता है। तो जहाँ पे अब टेस्ट ट्यूब ए के अंदर हमने सलाइवा ऐड करा, स्टार्च सोल्यूशन पहले से ही था, जब ये इसको हमने 20 से 30 मिनट के लिए रख दिया, इस सलाइवा ने स्टार्च के साथ रिएक्शन करके शुगर बना लिया। तो जब इसके अंदर मैंने आयोडीन का सोल्यूशन डाला तो वो शुगर के साथ रिएक्ट ही नहीं होगा और कोई कलर चेंज नहीं होगा। वेयर एल्स कि जब अगर सिर्फ, अगर उसमें सिर्फ स्टार्च होता, जैसे बी टेस्ट ट्यूब के अंदर था, और जब मैंने उसके अंदर आयोडीन सोल्यूशन यहाँ पे ऐड कर दिया तो क्या होगा, इसका जो कलर है वो ब्लू या ब्लू ब्लैक कलर हो जाएगा, ब्लैक ब्लू कलर हो जाएगा, ठीक है। तो आप बता सकते हो टेस्ट ट्यूब ए में कोई भी कलर चेंज नहीं आएगा और बी में कलर चेंज हो जाएगा। ए में कलर चेंज क्यों नहीं हुआ, due to the action of the saliva on the starch solution, it change the starch into sugar, ठीक। अब आगे पूछ रहा था कि प्रेजेंस और एब्सेंस से क्या पता लगता है, ये सब मैं आपको बता दिया, और एक्शन ऑफ सलाइवा, ये एक ही उसमें पार्ट में सब कुछ मैंने बता दिया, आप इसको अलग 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 आराम से लिख सकते हो, ठीक है। तो एक्टिविटी मैंने बता दी, इससे रिलेटेड क्वेश्चन कैसे पूछे जा सकता है ये भी मैंने आप लोगों को बता दिया, ठीक है। आगे देखते हैं, अब अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं।
तो यहाँ वो कह रहा है देखो, we eat various type of foods which has to be pass through the same digestive tract. अलग अलग तरीके के खाना खाते हैं, वो सेम डाइजेस्टिव ट्रैक से ही होके गुजरता है। Naturally the food has to be processed to जन, uh, to generate particles which are small, uh, and of the same texture. जो, जो हमारा फूड है उसको इस तरीके से प्रोसेस करना है कि वो स्मॉल पार्टिकल्स में हो जाए, उसका ए, एक टेक्सचर बन जाए। जो भी चीज़ हम खाते हैं, चाहे वो नर्म हो या सख्त हो, ठीक है, बड़ी हो या छोटी हो, उसको हम एक प्रॉपर उसकी बाइट बना के फिर उसको हम खाते हैं और उसको एक चबा के पूरा, पूरा एक टेक्सचर देते हैं, फिर उसको अपने हम निगलते हैं नीचे, ठीक है। This is achieved by crushing the food with our teeth. ये हम कैसे करते हैं? दांतों से उस खाने को चबा के। Since the lining of the canal is soft, canal मतलब जो हमारी ए, इसको बोल रहा है, ये, ये जो, जो हमारी ईसोफेगस है ना, इसको ये कैनाल जो होती है ये सॉफ्ट होती है, इसी के बारे में बता रहा है कि ये जो लाइनिंग है ये सॉफ्ट होती है, इसीलिए the food is wetted to make it passage smooth. Food को गीला किया जाता है, ठीक है, ताकि उसका जो पैसेज है वो स्मूथ बन जाए। कैसे होता है? सलाइवा से ही होता है। We, when we eat something we like our mouth waters. जब हमें कुछ अब जो अच्छा लगता है खाना, वो चीज़ हम खाते हैं तो हमारे मुंह में पानी आ जाता है, ठीक है। This is actually not only water but a fluid called saliva secreted by the salivary gland. हमारे माउथ के अंदर सलाइवरी ग्लैंड होता है जिससे सलाइवा निकलता है, ठीक है, और ये, यही सलाइवा मिक्स होकर वेट बना देता है उस फूड को। Another aspect of the food we ingest is its complex nature. जो हम खाना खाते हैं वो कॉम्प्लेक्स होता है नेचर में, ठीक है, क्योंकि हम, हमारा जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है होलोजोइक है, तो हम क-, खाते ही ऐसे हैं कि कॉम्प्लेक्स फूड को पूरा इंटेक करते हैं, फिर उसको पूरा खा लेने के बाद हम उसको फिर डाइजेस्ट करते हैं, ठीक। कॉम्प्लेक्स फूड खाते हैं हम। If it is to be absorb from the alimentary canal, अगर एलिमेंट्री कैनाल के द्वारा उसको हम चाहते हैं कि वो एब्जॉर्ब हो जाए, it has to be broken into small molecules. उस कॉम्प्लेक्स नेचर को हमें स्मॉल मॉलिक्यूल्स में चेंज करना है फूड के, तभी वो पूरी तरह से एब्जॉर्ब हो पाएगा। This is done with the help of biological catalyst called enzyme. अब ये किसकी हेल्प से होता है? बायोलॉजिकल कैटलिस्ट की हेल्प से होता है, ठीक। अब ये बायोलॉजिकल कैटलिस्ट क्या है, इनके बारे में देखो। Biological catalyst called enzyme. Enzyme कहलाते हैं ऐसे, ऐसे कुछ जो पदार्थ होते हैं, कुछ एंजाइम्स जो हमें इस जो कॉम्प्लेक्स नेचर ऑफ फूड को सिंपलर मॉलिक्यूल्स में चेंज करते हैं, उसको हम बोलते हैं एंजाइम्स। इनके बारे में ही आगे पढ़ेंगे, इनसे ही रिलेटेड ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। So the saliva contains an enzyme called salivary amylase. Saliva के अंदर एक एंजाइम होता है जिसका नाम होता है salivary amylase, that breaks down starch which is a complex molecule to give sim-, simpler sugar. तो ये जो सलाइवा, जैसे अभी आप-, आपको पहले बताया मैंने, सलाइवा के अंदर सलाइवरी अमाइलेज होता है, ये ब्रेक कर देता है स्टार्च को, जो एक कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है, into simple sugar, sugar form में चेंज कर देता है। शुगर मैंने आपको पहले ही बताया सिंपलेस्ट फॉर्म होती है फूड की, ठीक है।
The food is mixed thoroughly with the saliva and moved around the mouth while chewing by the muscular tongue. तो जब हम खाना, जब हम फूड को चबाते हैं, खाते हैं, ये सलाइवा के साथ मिक्स हो जाता है हमारे माउथ में और रेगुलेट, ये फूड को रेगुलेट कोर करता है, मस्कुलर टंग फूड को घुमाती है हमारे जो भी माउथ के अंदर होता है। तो इसीलिए बोलते हैं अच्छे से इसको हमें चबाना चाहिए, क्योंकि जो डाइजेशन है वो माउथ से ही स्टार्ट हो जाता है। अगर हम खाने को अच्छे से चबाएँगे नहीं, सलाइवरी अमाइलेज मिलेगा नहीं उसके अंदर, तो वहाँ पर वो कॉम्प्लेक्स जो स्टार्च है वो शुगर में चेंज नहीं होगा और फर्दर डाइजेशन में प्रॉब्लम होगी। इसीलिए खाने को अच्छे से चबाना चाहिए हमें, ठीक है। आगे देखो, it is necessary to move the food in a regulated manner along the digestive tube so that it can be processed properly in each part. Food को डाइजेस्टिव जो भी हमारे ट्यूब्स में जा रहा है, अच्छे यहाँ हर पार्ट में प्रोसेस होना चाहिए, मतलब पूरी तरह ये रेगुलेट मैनर में जाना चाहिए डाइजेस्टिव ट्रैक्स के अंदर। So the lining of the canal has muscles that contract rhythmically in order to push the food forward. तो इसीलिए जो हमारा ये जो देखो, ये जो हमारी इसोफेगस है ना, इसकी जो मसल्स होती हैं ये आगे लगातार उस फूड को पुश करती रहती हैं, फॉरवर्डली पुश करती रहती हैं, ताकि वो खाना आसानी से हमारे जो इसोफेगस है, फूड पाइप है, उससे निकलते हुए हमारे स्टमक में चला जाए। तो ये जो मूवमेंट होती है इनको ये पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कह रहा है। देखो, these peristaltic movement occur along with the gut, ये all along with the gut, ये मैंने आपको पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट उस दूसरी प्लेलिस्ट में बता रखा है पूरा इसके बारे में, ठीक है। तो ये जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स होती हैं occurs all along the gut. अब ये गट क्या है, देखो ये नहीं बताया हुआ था मैंने वहाँ पे, तो अब ये गट बता देता हूँ एक बार, तो इसलिए कह रहा हूँ दोनों जगह से पढ़ना ज़रूरी है। देखो अब ये जो माउथ से लेके जो आपका ये पूरा इसोफेगस तक का पार्ट है ना, इसको बोलते हैं गट, ठीक। तो the portion from the mouth to the end of the oesophagus is called the gut, gut बोलते हैं, ठीक है इसको। और यही ये पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट होती है जो खाने को माउथ से हमारे इसोफेगस के थ्रू स्टमक में ले जाती हैं, ठीक। Now from the stomach the food is taken, from the mouth the food is taken to the stomach through the food pipe और कॉल्ड इसोफेगस। तो माउथ से खाना इसोफेगस के थ्रू लेके जाया जाता है। The stomach is a large organ which expand when food enter it. तो स्टमक एक लार्ज ऑर्गन है जो एक्सपैंड हो जाता है जब फूड उसमें एंटर करता है, ठीक है। मस्कुलर होता है तो इसलिए ये एक्सपेंड हो सकता है। The muscles of the wall, muscle muscular wall of the stomach help in mixing the food thoroughly with more digestive juices. तो जो हमारे स्टमक की जो मसल्स होती हैं ना, ये क्या करती हैं, इस इनकी जो वॉल्स होती हैं ये कुछ डाइजेस्टिव जूसेस के साथ उस खाने को मिक्स करती हैं ताकि डाइजेशन हमारा इम्प्रूव हो सके। तो अब ये देखते हैं क्या-क्या ये वॉल से कौन-कौन से डाइजेस्टिव जूस निकलते हैं।
So the digestive, uh, the digestion in the stomach is taken care by gastric gland. तो ध्यान रखना बच्चों, स्टमक के अंदर जो ग्लैंड्स होते हैं जहाँ से हमारे डाइजेस्टिव जूस निकलते हैं, स्टमक में से जो निकलते हैं, ये कहाँ से निकलते हैं? गैस्ट्रिक ग्लैंड से निकलते हैं, ठीक है। वहाँ पे भी मैंने बता रखा है दूसरी प्लेलिस्ट में अच्छे से, आप लोग यहाँ भी, आप जिन्होंने वो देखी है तो उनको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी इन टॉपिक्स को पढ़ने में, और जो मैं बता रहा हूँ बहुत ईजिली रिवाइज हो जाएगा और न्यू बातें भी पता लग जाएंगी, ठीक है। तो अब ये देखो गैस्ट्रिक ग्लैंड से, गैस्ट्रिक ग्लैंड से कुछ डाइजेस्टिव वो निकलते हैं जूस। अ, यहाँ पे बोल रहा है digestion in the stomach is taken care by the gastric gland present in the wall of the stomach. These release, release hydrochloric acid, a protein digesting enzyme called pepsin and mucus. तो इन गैस्ट्रिक ग्लैंड से क्या-क्या निकलता है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड निकलता है, प्रोटीन को डाइजेस्ट करने वाला एंजाइम निकलता है जिसका नाम है पेप्सिन और म्यूकस, ठीक है। Hydrochloric acid creates an acidic medium which facilitate the action of the enzyme pepsin. अब जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है ये एसिडिक मीडियम क्रिएट करता है, एसिडिक मीडियम बनाता है, जो क्या फैसिलिटेट करता है? Action of the enzyme pepsin. Pepsin के एक्शन को फैसिलिटेट करता है। सो, इसका मतलब जो हमारा पेप्सिन है ना, ये हमारे एसिडिक मीडियम में ही काम करेगा हमेशा। तो याद रखना रोल ऑफ एच सी एल क्या है कि ये मीडियम को एसिडिक बनाता है ताकि पेप्सिन भैया जो है वो काम कर सके अच्छे से, ठीक। तो what other function do you think is serve by the acid. अब वो कह रहा है कि क्या कुछ अलग और क्या फंक्शन एसिड जो है परफॉर्म करता होगा। तो देखो जी एसिड है, जो भी बैक्टीरिया हमारे फूड के अंदर होता होगा उसको भी मार देगा ये, ठीक है। तो दो मैंने बता दिए कि एक तो वो एसिडिक मीडियम क्रिएट कर-, करता है, अ, by the for the action of pepsin, ठीक है, a protein digestive enzyme, and it also kills the bacteria present in the food. आगे देखो, the mucus protects the lining of the stomach, uh, from the action of the acid under normal condition. तो इसका मतलब क्या है जी, देखो अब देखो मैंने आपको बता दिया हाइड्रोक्लोरिक एसिड क्या करता है, प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम तो बता ही दिया। और अब ये जो म्यूकस है ना, अब ये म्यूकस भैया क्या करते हैं देखो, तो म्यूकस जो है ये आप, आपके जो जैसे ये देखो ये आपका स्टमक हो गया, स्टमक की, स्टमक की ना वॉल में जाके बैठ जाता है, ऐसे देखो वॉल को घेर लेता है ये, ताकि जब एसिड निकले ना, एसिड ये वॉल से टकराए तो हमें जलन ना महसूस हो। लेकिन ऐसा सिर्फ नॉर्मल कंडीशंस में होता है। तो एबनॉर्मल कंडीशन कौन सी हो गई आपको आगे पता लगेगा। देखो, so we have often heard adults complaining about acidity. तो ये वो एबनॉर्मल कंडीशन है जब हमारे, आपने देखा होगा घर में जो बड़े हैं ये बोलते हैं कि भाई एसिडिटी हो गई, इनो ला दो जाके हमारे लिए, ठीक है, या कोई ऐसा एंटी एसिड ला दो जो पी के हमें आराम पड़ जाए, ठीक है। तो ये ऐसा होता है जब हमारे जहाँ स्टमक के अंदर ड्यूरिंग इंडाइजेशन ज़्यादा एसिड प्रोड्यूस होता है तो क्या होगा, हमारे जो ये म्यूकस की जो लेयर है ये ज-, ये भी ब्रेक हो जाती है और हमें एसिडिटी की वजह से, एसिडिटी मीन जब ज़्यादा एसिड निकलता है और हमें पेन और इरिटेशन होती है, तो ऐसे में हम कोई बेस ले लेते हैं तो ठीक हो जाता है, ठीक है। तो आगे देखते हैं और अब the exit of the food from the stomach is regulated by a sphincter muscle, ठीक है। पाइलोरिक स्पिंक्टर मसल्स होती हैं, मैंने आपको बता दिया था, अ, जो दूसरी प्लेलिस्ट है वहाँ पे भी, कि जो स्टमक से जो फूड निकलेगा आपके इंटेस्टाइन में जाएगा, ये किसके थ्रू जाता है, स्पिंक्टर मसल्स के थ्रू जाता है। इसका प्रॉपर नाम भी बता रखा है वहाँ पे मैंने आपको, which releases it in a small amount into the small intestine. So stomach से ना, स्टमक से जो फूड है धीरे धीरे स्मॉल अमाउंट में जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन में with the help of sphincter muscles. From the stomach the food now enters the small intestine. अब स्टमक से जो हमारा फूड है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में आ चुका है। अब क्या करेगा देखो, This is the longest part of the alimentary canal which is fitted into a compact space because of extensive coiling. तो ये जो हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन है ये हमारा लॉन्गेस्ट पार्ट है एलिमेंट्री कैनाल का। अगर वन मार्क में पूछे which is the longest part of the alimentary canal system, so small intestine are the smallest, longest part of the alimentary canal system, ठीक है, which is fitted into a compact space because of extensive coiling. Coiling के रूप में होता है, देखो दिखा देता हूँ आप लोगों को, ये देखो, ये देखो, ये रहा, ये कॉइल, ये देखो कॉइलिंग रूप में है ना, बिल्कुल इस तरीके से ऐसे गुच्छे बने हुए हैं इसके, तो ऐसे बना हुआ है ये, ठीक। ये मैंने आपको जो दूसरी प्लेलिस्ट है वहाँ पे बच्चों पूरा डायग्राम बनाने की अच्छे से ट्रिक समझा रखी है कि भाई कैसे डायग्राम बना सकते हो, तो वहाँ से ज़रूर देख लेना, डायग्राम के थ्रू भी पूछा जा सकता है और बनाने को भी आ सकता है डायग्राम, ठीक है। तो ये मैंने बता दिया एक्सटेंसिव कॉइलिंग के रूप में होता है ये। The length of the small intestine differs in various animal depending on the food they eat. अब ये जो स्मॉल इंटेस्टाइन की लेंथ होती है ना, ये भी अलग-अलग होती है। कैसे अलग, कैसे अलग-अलग होती है देखो, जो कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं जो सिर्फ, अ, ग्रास खाते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो सिर्फ मीट खाते हैं। तो मीट ईटिंग जो एनिमल होंगे उनके अंदर क्या होती है, कैसी स्मॉल इंटेस्टाइन होती है देखेंगे, और ग्रास ईटिंग एनिमल्स होते हैं उनमें कैसी स्मॉल इंटेस्टाइन होती है, ठीक है ना। तो length of the intestine differs in various animal depending on the food they eat. Herbivorous eat grass needs a longer small intestine to allow the cell, uh, to allow the cellulose to be digested. तो जो हर्बीवोरस होते हैं, जो ग्रीन जो प्लांट वगैरह खाते हैं, ऐसे एनिमल्स को क्या होता है देखो, इनकी जो स्मॉल इंटेस्टाइन होती है लॉन्ग होती है, ज़्यादा लंबी स्मॉल इंटेस्टाइन देते हैं हो, इनको इनके पास होती है, क्योंकि ये मुश्किल होता है जो जो ग्रास वगैरह जो इनको डाइजेस्ट करना मुश्किल होता है, इनके अंदर सेलुलोज होते हैं तो जो इजीली डाइजेस्ट हो सकें इसलिए लॉन्ग इनको स्मॉल इंटेस्टाइन दी जाती है। और जो मीट ईटिंग एनिमल होते हैं, meat is easy to digest, hence carnivorous like tiger have a shorter small intestine. तो क्योंकि ये सिर्फ क्या है जो मीट ही खाते हैं, जो टाइगर कभी घास वास तो खाएगा नहीं, ये सिर्फ क्या खाएगा, मीट खाएगा। तो मीट खाने की वजह से ही इसको जो सिर्फ ये इसी तरीके का फूड खाता है, तो इनकी जो स्मॉल इंटेस्टाइन होती है ये शॉर्टर होती हैं, ठीक है।
अब दोबारा से ह्यूमन वाली प्रोसेस पे आ जाते हैं। यहाँ से मैंने आपको बता दिया था कि जो आपका जो फूड है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में आ चुका है, स्टमक से स्मॉल इंटेस्टाइन में एंटर कर गया है, ठीक। ये लॉन्गेस्ट पार्ट होता है एलिमेंट्री कैनाल का। अब आगे देखो क्या बता रहा है इसके बारे में। Small intestine is the site of complete digestion of carbon dioxide, oh carbohydrate, protein and fat, ठीक है। जो आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन होती है ये साइट मतलब कि वो जगह है जहाँ पे कंप्लीट डाइजेशन होता है किसका, कार्बोहाइड्रेट्स का, प्रोटीन्स का एंड फैट्स का, ठीक है। It receive the secretion of the liver and pancreas for this purpose. और इसी प्रॉपर डाइजेशन के लिए जो स्मॉल इंटेस्टाइन है इनको किसका साथ मिलता है, किसका सेक्रीशन मिलता है, लिवर एंड पेनक्रियाज। लिवर और पेनक्रियाज से भी कुछ एंजाइम निकल के आते हैं इसमें और इसको डाइजेशन में हेल्प करते हैं, ठीक है। देखो अब आगे, the food coming from the stomach is acidic. जो फूड हमारे जो स्टमक में आ रहा है ये क्या है, एसिडिक होता है। And has to be made alkaline for the pancreatic enzyme to act. और इसको एल्कलाइन बनना है, एल्कलाइन क्यों बनना है, ताकि पेनक्रियाटिक एंजाइम इसके ऊपर काम कर पाए, ठीक है ना। तो अब स्टमक से फूड आया वो है एसिडिक, अब उस एसिडिक फूड को क्या बनाना है हमें, एल्कलाइन बनाना है, ताकि एल्कलाइन बनाना है ताकि पेनक्रियाटिक एंजाइम उसके ऊपर काम कर पाए। तो जी अब ये पेनक्रियाटिक एंजाइम को कौन हेल्प करता है, देखो bile juice from the liver. तो लिवर से निकलता है बाइल जूस। बाइल जूस क्या करेगा, accomplish this in addition to acting on fat. तो बाइल जूस क्या करता है, ये क्या करेगा, उस मीडियम को एल्कलाइन बनाता है ताकि जो पैनक्रियाटिक एंजाइम है वो फैट के ऊपर और अदर एंजाइम्स के ऊपर काम कर पाए, ठीक है ना। तो ये मैंने आपको बता दिया बाइल जूस का, मैंने बता दिया कि बाइल जूस कैसे जो लीवर से निकलता है ये उस मीडियम को क्या बना देता है, एल्कलाइन बना देता है, ठीक है, for the action of pancreatic enzyme, ठीक। In addition, this in addition to acting on the on fat. आगे देखो, fat are present present in the intestine in the form of large globules which make it difficult for enzyme to act on them. तो ये देखो इतना बड़ा टॉपिक है, ये मैंने पूरा एक फ्लो चार्ट में बता दिया था, तो डिटेल यहाँ से पढ़ लो और फ्लो चार्ट वहाँ से जाके याद कर लो, तो आपके लिए दोनों बातें ईजीली हर इंफॉर्मेशन कवर हो जाएगी ऐसे, ठीक है। देखो अब हमने पढ़ लिया बाइल जूस क्या करता है, बाइल जूस उस मीडियम को एल्कलाइन बनाता है। आगे देखें फिर fat are present in the intestine in the form of large globules. जो फैट होता है ये लार्ज इंटेस्टाइन में प्रेजेंट, ये लार्ज, अ, अमाउंट में प्रेजेंट होता है लार्ज ग्लोब्यूल्स की फॉर्म में, ठीक है। अब जो फैट है देखो लार्ज ग्लोब्यूल्स की फॉर्म में होता है, तो इसीलिए ये मुश्किल होता है, which is which make it difficult for the enzyme to act on them. तो इसी वजह से जो एंजाइम्स हैं वो उसके ऊपर अच्छे से एक्ट नहीं कर पाते, ठीक है। तो अब ये देखो इस प्रॉब्लम को कौन सॉल्व कर रहा है, bile salt Breaks them down into smaller globules, increasing the efficiency of the enzyme action. तो बाइल सॉल्ट क्या करता है, इसकी एफिशिएंसी को बढ़ाता है और उनको स्मॉल ग्लोब्यूल्स में चेंज कर देता है ताकि आगे एंजाइम्स को मुश्किल ना हो। तो देखो कितनी कमाल की बात है कि बाइल जूस ने उस मीडियम को क्या करा, एल्कलाइन बना दिया, ठीक है, और जो आपका बाइल सॉल्ट था उसने जो फैट है जो, अ, लार्ज ग्लोब्यूल्स के फॉर्म में है उसको स्मॉल ग्लोब्यूल्स में चेंज कर दिया, ठीक है। अब ये देखो, अब आगे देखते हैं, अब आगे कह रहा है दिस इज सिमिलर टू, ये जरूरी है चैप्टर 4 के बारे में कह रहा है इसलिए आगे से यहाँ से देखेंगे। The pancreas secretes pancreatic juice which contains enzymes like trypsin. Pancreas से जो एंजाइम निकलते हैं, पेनक्रियाटिक जूस निकलता है, इस पेनक्रियाटिक जूस के अंदर अब क्या-क्या चीज़ें होती हैं, देखो ट्रिप्सिन होता है, ठीक है, for digesting the protein, lipase for breaking down the emulsified fat, और दो ये देखो एक और एंजाइम मैंने वहाँ पे आपको दूसरी प्लेलिस्ट में बता रखा है, यहाँ पे बुक में दो ही हैं तो वहाँ से देख लेना, वो वहाँ फ्लो चार्ट में मैंने आपको बता रखा है। पेनक्रियाटिक अमाइलेज भी निकलता है, ये नाम है उसका। तो अब यहाँ पे दो ही बता रखे हैं, पेनक्रियास से पेनक्रियाटिक जूस निकलता है, ठीक, और पेनक्रियाटिक जूस के अंदर क्या होता है, ट्रिप्सिन होता है, लाइपेस होता है, और एक और होता है पेनक्रियाटिक अमाइलेज बोलते हैं उसको, ठीक। अब ये देखो क्या करता है, ट्रिप्सिन ये प्रोटीन के डाइजेशन में काम करता है, ठीक है, ट्रिप्सिन प्रोटीन के डाइजेशन में काम करेगा, और लाइपेस क्या काम करता है, इमल्सिफाइड फैट, मतलब जो ऊपर जो बाइल सॉल्ट ने जो फैट को ब्रेक कर दिया था ना स्मॉल ग्लोब्यूल्स में, तो उस जब वो स्मॉल ग्लोब्यूल्स में चेंज हो जाता है फैट, उसको बोलते हैं इमल्सिफाइड फैट। तो उस इमल्सिफाइड फैट के ऊपर कौन काम करता है, लाइपेस काम करता है, ठीक है। Finally the wall of the small intestine contain glands which secrete intestinal juice. अब क्या हुआ देखो, जब, जब पेनक्रियास से पेनक्रियाटिक जूस में निकल गया, ट्र-, उसमें उस जूस के अंदर ट्रिप्सिन था, उसने प्रोटीन के ऊपर काम करा, प्रोटीन को और आगे डाइजेस्ट किया, और लाइपेस ने क्या किया, फैट, इमल्सिफाइड फैट को और ब्रेक कर दिया। अब इसके बाद भी और डाइजेशन होता है उसका। देखो the walls of the small intestine contain glands which secrete intestinal juice. अब जो वॉल्स होती है ना, जो हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन की वॉल होती है, उसके अंदर से क्या निकलता है फाइनली एंड में, इंटेस्टाइनल जूस निकलता है जी, ठीक है। अब ये इंटेस्टाइनल जूस क्या करेगा, the enzyme present in it finally convert the protein to amino acid. अब जो आपका इंटेस्टाइनल जूस है, इसके अंदर जो एंजाइम्स होते हैं वो फाइनली प्रोटीन को एमिनो एसिड में चेंज कर देते हैं, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स को ग्लूकोज में चेंज कर देते हैं, एंड फैट को फैटी एसिड और ग्ला-, अ, ग्लिसरॉल में चेंज कर देते हैं। तो ये देखो बिल्कुल इनकी सिंपलेस्ट फॉर्म बताई गई है एंड में, protein change into amino acid, complex carbohydrate change into glucose and fat change into fatty acid and glycerol, ठीक है। तो अब यहाँ पे फाइनल ये पूरी तरीके से डाइजेस्ट हो चुके हैं हमारे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एंड फैट। आगे देखते हैं, Now the digested food is taken up by the wall of the intestine. अब ये जब फाइनली डाइजेस्ट हो गया तो स्मॉल इंटेस्टाइन की वॉल क्या करती हैं, इस फूड को ले जाएँगी और क्या करेंगी, ये बॉडी तक पहुंचा देंगी। अब ये वहाँ से जाता कैसे है ये देखते हैं। The lining of the small intestine has numerous finger like projection called villi. तो जो ये विलाई है ना, ये, ये ट्रांसपोर्ट का काम करती है। ये देखो मैं आपको यहाँ बताता हूँ, ये ऐसे हमारी ना, मान लो ये स्मॉल इंटेस्टाइन है, ठीक है, इस तरीके से है मान लो कुछ, तो इसके अंदर ना ये ऐसे विलाई होती हैं यहाँ पे, इसकी वॉल्स में ना ये देखो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन ऐसे विलाई होती हैं। ये विलाई क्या करती हैं, ये जो भी खाना जो एंड में डाइजेस्ट होता है ना उसको सब एब्जॉर्ब करेगी, एब्जॉर्ब करके ले जाती है, वो सारे सेल्स को एनर्जी प्रोवाइड कर देती है, ठीक है। देखो यही बता रहा है कि small intestine has numerous finger like projection called villi which increase the surface area for the absorption. The villi are richly supplied with blood vessels which takes the absorbed food to each and every cell of the body. तो ये विलाई क्या होती हैं, रिचली सप्लाइड ब्लड वेसल्स, मतलब ये ब्लड वेसल्स होती हैं। ये जैसे ही, अब देखो ब्लड वेसल्स है तो ऑक्सीजन वगैरह सब कुछ होता है वहाँ पे, जैसे ही ये, अ, खाना जो है एब्जॉर्ब, अ, पूरी तरीके से डाइजेस्ट हो जाएगा तो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर जो विलाई होंगी वो उसको एब्जॉर्ब कर लेगी, इसलिए बोल रहा है which increases surface area for absorption. और ये ब्लड वेसल्स क्या करती हैं, which takes the absorbed food to each and every cell of the body. अब बॉडी के हर एक सेल को वो एब्जॉर्ब फूड जो है पहुंचा देती है वो, ठीक है। तो where it is utilized for obtaining energy, ठीक है, और building up new tissues and the repair of old tissues, ठीक। तो अब यहाँ पे जो विलाई जो खाना ले जाके हर सेल को दे देगी, अब ये एनर्जी किस लिए इस्तेमाल होगी, द-, कि, अ, वेरियस एक्टिविटीज़ के लिए, नए टिश्यूज़ को बनाने के लिए और जो ओल्ड टिश्यूज़ हैं उनको रिपेयर करने के लिए। अब आगे क्या होता है देखते हैं। The unabsorbed food is sent to the large intestine where its wall absorb more water from this material. तो अब जो, अब जो फाइनली और जो स्मॉल इंटेस्टाइन से फूड जाएगा लार्ज इंटेस्टाइन में, और अभी भी जो अनएब्जॉर्ब्ड उसका पार्ट रह गया है उसमें से जो लार्ज इंटेस्टाइन की वॉल होती है वो क्या करती है, उसमें से वाटर को एब्जॉर्ब कर लेती है, ठीक है। तो large intestine where its wall absorb more water from this material, ठीक। तो लार्ज इंटेस्टाइन में वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है। The rest of the material is removed from the body via the anus. The exit of this waste material is regulated by the anal sphincter. तो ये एनल स्फिंक्टर मसल्स हैं जो हमारे बॉडी को वेस्ट मटेरियल को रिमूव करने में हेल्प करती हैं थ्रू दी एनस, ठीक है। तो यहाँ पे देखो बस यही था हमारा ह्यूमन एलिमेंट्री कैनाल सिस्टम। ये पूरा यहाँ से मैंने आपको माउथ से लेके कि माउथ से कैसे स्टार्ट होता है और ये एनएस तक, एनएस से कैसे निकल जाता है, ये सारा मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो ये फाइनल हमारा लास्ट ये एनएस था, यहाँ तक मैंने आपको बता दिया है कि पूरा एलिमेंट्री कैनाल सिस्टम कैसे वर्क करता है। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस वगैरह सब मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल कराई देता हूँ, उनको ज़रूर आंसर करना और अपने डाउट्स को कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछा करो, तभी आपको फ़ायदा हो पाएगा इससे, ठीक है। ये डेंटल कैरीज ये इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, बस दांतों में जो कीड़े वगैरह लग जाते हैं उससे रिलेटेड है, तो ये इतना कभी पूछा नहीं जाता, तो इसलिए ये नहीं करते हम। मेन आपने ये ज़रूर पढ़ना है, ह्यूमन डाइजेस्टिव ट्रैक पूरा पढ़ना है, एलिमेंट्री कैनाल सिस्टम, और ये रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं इनको करके देखना, ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलेंगे। और अगर जिस भी बच्चे ने ध्यान से सुना है ना, अगर ये भी वीडियो ध्यान से सुन ली है तो भी इन क्वेश्चन का आंसर दे दोगे। और ये शुरू के जो दो क्वेश्चन है ये तो पहली वाली वीडियो से आप कर सकते हो, ठीक। तो नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे रेस्पिरेशन के टॉपिक को लेकर। अभी मैं इसके अंदर आपको ह्यूमन एलिमेंट्री कैनाल सिस्टम अच्छे से समझा दिया है। तो बच्चों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना चैनल को अगर पहली बार देख रहे हो, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना जिन्होंने नहीं किया हुआ, ताकि आगे ऐसे ही सारी वीडियोज़ आपको मिलती रहें, ठीक है। तो हंसते रहो, अच्छे से मुस्कुराते रहो और विदाउट टेंशन खूब अच्छे से तैयारी करो। हमारे चैनल के सारी वीडियोस को देखो, तभी आपको अच्छा फ़ायदा मिलेगा, ठीक। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.